नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Yatri Suvidha में। sleeper Vande Bharat, इसके बारे में तो आपने आप जानते ही होंगे, बहुत ज़्यादा चर्चा है और ये ट्रेन आने भी वाली है। आज के इस वीडियो में बात करेंगे sleeper Vande Bharat express train के AC 3 टियर या 3rd AC coach के बारे में कि इसमें नया क्या होने वाला है जो अभी के AC 3 tier coaches हैं या 3rd AC coaches हैं। तो चलिए देखते हैं वीडियो को और समझते हैं इसके फीचर्स को।
साथियों, ये है sleeper Vande Bharat train की 3rd AC coach का इमेज। आप देख सकते हैं यहाँ पर 3rd AC coach का लेआउट दिया हुआ है। ये है sleeper Vande Bharat का 3rd AC coach. जैसा कि आप नॉर्मली देखते होंगे जो, अ, अभी की जो कोचेस हैं उसका इंटीरियर अंदर का और इसमें आपको काफ़ी डिफरेंस नज़र आ जाएगा। तो चलिए देखते हैं एक एक करके सारे इसमें डिफरेंस क्या हैं और क्या इसमें कुछ नया होने वाला है। वैसे आप देख सकते हैं इसमें बहुत कुछ आप, आपको यहाँ से दिख भी रहा होगा। तो चलिए पहले देखते हैं यहाँ पर। सबसे पहले साथियों आप यहाँ पर सीटों को देखिए। देखिए यहाँ पर आपको, अ, थोड़ा सा स्पेस टाइप में दिख रहा होगा। देखिए जैसा कि नॉर्मली जो सीटें होती हैं वो पूरा एक ही, अ, विड्थ की होती हैं, लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा स्पेस बनाया गया है ताकि यहाँ पर पैसेंजर्स खड़े हो सकें और प्रॉब्लम ना हो किसी को। और थोड़ा सा और बातें करते हैं इसके बारे में। देखिए यहाँ पर ये जो ऊपर की सीटें हैं, सीटों पर चढ़ने के लिए जो यहाँ पर स्पेस बनाया गया है, जो स्टेप्स बनाए गए हैं, उसको भी काफ़ी ज़्यादा इम्प्रूव किया गया है। तो स्पेशली ख़ास तौर से ऊपर के बर्थ पे जो चढ़ने के लिए, अ, स्टेप्स दिए गए हैं वो काफ़ी अच्छे हैं। तो ओवरऑल अगर आप, अ, टोटली देखेंगे तो बहुत अच्छा ही डिज़ाइन इसमें दिया हुआ है। और ये रही इसकी साइड लोअर की बर्थ और ये है ऊपर साइड अपर की इसमें बर्थ। तो बाय the way बहुत अच्छा ही इंटीरियर है इसका। और मैं आपको कुछ और इसके बारे में बात बताता हूँ साथियों। अ, सीट की कंफर्टेबिलिटी बहुत ज़्यादा अच्छी है। और साथियों आप यहाँ पर देखेंगे तो इसका जो ये मिरर वगैरह है ये भी काफ़ी अच्छा है, काफ़ी चौड़ा है। तो मतलब बहुत अच्छा इंटीरियर इसका, कुल मिला के ओवरऑल इंटीरियर काफ़ी अच्छा है। यहाँ पर भी बोतल वगैरह रखने के लिए कुछ टेबल टाइप में दी हुई है, जैसा कि यहाँ पर नीचे दिया हुआ है। तो काफ़ी लग्जरियस कोच होने वाला है और sleeper Vande Bharat भी ऑलरेडी काफ़ी लग्जरियस है। अब आपको एक यूनिक चीज़ दिखाता हूँ इसमें। देखिए यहाँ पर नीचे आपको थोड़ा, अ, लाइटिंग वगैरह दिख रही होगी। ये लाइटिंग वगैरह इसलिए है ताकि जो लोग रात में, अ, ट्रेनों में चढ़ते हैं उनको प्रॉपर रास्ता दिखाई दे, तो यहाँ पर लाइटिंग वगैरह का भी प्रॉपर इसमें इंतज़ाम दिख रहा है। तो ओवरऑल बात करें तो कोच बहुत ही अच्छा होने वाला है। अब देखते हैं जैसे, अ, ये कोच बन के आएगा और, अ, इसका कैसे डिज़ाइन रहने वाला है, इसमें क्या-क्या नए इम्प्रूवमेंट्स देखने को मिलते हैं। ऊपर यहाँ पर आपको कुछ लाइटिंग वगैरह भी दिख जाएगी, तो काफ़ी अच्छी ब्राइटनेस भी आने वाली है इसमें।
और काफ़ी अच्छी फैसिलिटीज़ इसमें देखने को मिल रही है। तो अब जब नया कोच आएगा बन के तभी देखेंगे इसको। और कैसा लगा आपको ये कोच कमेंट करके बताना, अच्छा लगा हो तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। धन्यवाद।